एक और प्लांट को आज हम प्रून करेंगे। ये भी जुलाई 2021 ताईवान पिंक है, लेकिन ये अच्छा अच्छी ग्रोथ आई है इसकी। अभी लगभग चार, साढ़े चार फीट हाइट आ गई है और करीब बीस बाईस ब्रांच आ गई है इसके ऊपर। तो इसको भी हम आज उसी मेथड से हम कट करेंगे। बड़ी ब्रांच है उनको दो फीट पे और जो दो फीट से थोड़ी छोटी है उनको ऊपर से पिंच कर देंगे। फ्लावरिंग, फ्रूटिंग जो आ रही है उनको भी हम और कट करते जाएंगे। और कंप्लीट होने के बाद इसका स्वरूप कैसा आता है वो हम देखेंगे। इसके साथ इसको हल्का भी करेंगे। जो पैरेलल ब्रांच आ गई है एक के ऊपर एक या एक के नीचे, या जो कंपटीशन आपस में दे रही है, एक दूसरे को बढ़ने से रोक रही है, ऐसी भी सारी ब्रांच को हम निकाल देंगे। यहाँ देखिए दो, दो ये पैरेलल आ रही है, तो एक ब्रांच को हमको निकाल देना पड़ेगा। जो अच्छी मजबूत ब्रांच है उसको रख के कमज़ोर वाली को निकाल देना पड़ेगा। नीचे वाली ब्रांच को निकाल देंगे हम। हाँ, यस, बिल्कुल सही। इसको भी निकाल दीजिए, ये भी बीच में पैरेलल आ रही है, हाँ समानांतर आ रही है ना, तो इसको भी काटते समय एकदम जहाँ से वो निकली है बस वहाँ एकदम एज से काटेंगे उसको।
जी।
यहाँ पर भी ये दोनों पैरेलल आ रही है, तो नीचे वाली रखकर हम ये दोनों में से मजबूत कौन सी है, नीचे वाली है तो ऊपर वाली निकाल देंगे हम।
जी। बीच वाली है। यही है।
हम्म। अंदर में एक डाल है जिसके ऊपर काफ़ी फ्लावरिंग शुरू हो गई है, हाँ इसको भी हम निकाल देंगे क्योंकि ये भी पैरेलल आ रही है। अब देखिए पेड़ जो जो बीच में से पूरा खुल गया है, ये बीच में से पूरा ओपन हो गया है। तो इस तरह अनावश्यक जितनी डालियाँ हैं उनको हम अगर हर तीन महीने पर एक बार ध्यानपूर्वक अगर उसको हम छांटते रहेंगे, साल में दो बार तीन बार इसकी अगर प्रॉपर हमने प्रूनिंग कर दी तो अगले एक साल में बहुत बढ़िया स्वरूप ले लेगा।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। और अगर आप हमारे साथ जुड़े रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।